मशहूर फिल्म अभिनेता राजपाल यादव ग्वालियर पहुंचे हैं। यहां वो एक फिल्म की शूटिंग के सिलसिले में आए हुए हैं। Bansal News से बातचीत में फिल्म द कश्मीर फाइल्स को लेकर उन्होंने कहा कि मैं अभी शूटिंग में व्यस्त हूं, मैंने फिल्म के बारे में बहुत कुछ सुना है, इस फिल्म को देखने के बाद ही कोई प्रतिक्रिया दे पाऊंगा। आइए आपको सुनाते हैं और क्या कुछ कहा अभिनेता राजपाल यादव ने।
फिल्म जगत के मशहूर अभिनेता राजपाल यादव ग्वालियर पहुंचे हुए हैं। हम बात करेंगे एक फिल्म की जो बेहद चर्चाओं में है, कश्मीर फाइल्स। राजपाल जी, बहुत चर्चा है उस फिल्म की और क्या कुछ कहेंगे, क्या आपने ये मूवी देखी?
अभी पिछले पंद्रह बीस दिन से यहाँ ग्वालियर में शूटिंग कर रहा हूँ, तो जैसे ही मुंबई पहुँचूँगा ये पहले भी फिल्म देखूँगा, क्यों और देखने की बड़ी इच्छा है और बहुत चर्चा हो रही है, तो जाते ही फिल्म पहले देखने का काम करूँगा।
आ, लेकिन कुछ लोग इसकी आलोचना कर रहे हैं, कह रहे हैं ये विभाजन वाली बात कह दी है और ऐसी बातें कर रहे हैं जिससे दो वर्गों में विभाजन होगा।
लोग क्या बात, कौन क्या कर रहा है उस पर तो कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा, लेकिन यह है कि हम फिल्म इंडस्ट्री के आदमी हैं, फिल्म बनी खूब चर्चाओं में है, तो पहले उसको देखना चाहूँगा।
कश्मीर का जो मसला है, जो कुछ कश्मीरी पंडितों ने भोगा, वो इसमें फिल्मांकित किया गया है, तो उस पर कुछ कहेंगे आप?
बिल्कुल, ये नब्बे की जो बहुत दुर्दांत कहानी हुई थी और जिसमें कई लोगों के साथ में कई बार चर्चाएं हुई, लेकिन अब फिल्म बनी है तो फिल्म अभी देखी नहीं है, इसलिए कुछ बोलना उचित नहीं है। फिल्म देखने के बाद ज़रूर अपने विचार रखूँगा उस पर।
बिल्कुल, तो ये थे मशहूर अभिनेता राजपाल यादव, जिनका कहना है उन्होंने कश्मीर फाइल्स अभी नहीं देखी है, लेकिन वो फिल्म देखने के बाद कोई टिप्पणी करेंगे। हालांकि वो बेहद उत्साहित हैं और अभी चूंकि शूटिंग में व्यस्त हैं इसलिए उन्हें समय नहीं मिला है। कैमरामैन करण बासी के साथ प्रहलाद सिंह, Bansal News, ग्वालियर।